सबसे पहले आपने प्ले स्टोर के अंदर जाना है और वहाँ से आपने OKX की ऐप को डाउनलोड कर लेना है। किस तरह से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवा सकते हो OKX के ऊपर, जो आप CNIC या KYC verification करेंगे, किस तरह से आपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है ताकि आपका अकाउंट जो है वेरीफाई हो सके। आपकी ये सेल्फी भी लेता है, किस तरह से आपने सेल्फी देनी है, किस तरह से अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है ताकि आपका OKX का अकाउंट जो है वो वेरीफाई बन सके, आप OKX के ऊपर जो है डिपॉजिट भी कर सकें, विड्रॉ कर सकें। जब तक जब तक आप KYC verification complete नहीं करेंगे, डॉक्यूमेंट्स क्लियर नहीं करेंगे, वेरीफाई नहीं करेंगे अपने OKX account को, तब तक आपकी कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते, ना ही डिपॉजिट कर सकते हैं, ना ही विड्रॉ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ सबसे पहले आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस है। आपने सबसे पहले अकाउंट क्रिएट करने के लिए इस बटन के ऊपर क्लिक करना है जहाँ पे साइन अप आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है। आपसे अब यहाँ पे क्लिक करोगे, सबसे पहले आपको ये कंट्री सेलेक्ट करने के लिए बोलता है, तो अगर आप पाकिस्तान से हैं तो आपने पाकिस्तान को सेलेक्ट करना है, अगर आप इंडिया से हैं तो आपने यहाँ पे इंडिया को सेलेक्ट करना है। सारी कंट्रीज़ यहाँ पे अवेलेबल हैं, आपने उस कंट्री को सिलेक्ट कर लेना है। अच्छा, कंट्री सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है उनको आपने यहाँ पे एग्री पे क्लिक कर देना है, टिक लगा देना। उसके बाद आपने क्या करना है, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करोगे तो आपको ये लोकेशन बोलेगा कि लोकेशन ऑन कर दें, तो आपने कंफर्म कर देना है। उसके बाद एक और नेक्स्ट स्टेप आएगा, ये स्टेप आ चुका है नेक्स्ट वाला। उसके बाद यहाँ पे देखें ये कह रहे हैं कि आपने ईमेल एड्रेस पुट करना है। ईमेल एड्रेस आपने वो लगाना है जो आपके पास एक्टिव हो, यहाँ पे मैंने लगा दिया। देखिए आपने इस तरह से रेफर कोड इंटर कर लेना है। उसके बाद आपने क्या करना है, साइन अप वाले बटन पे आपने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करोगे, अब आपके पास यहाँ पे एक अदर इंटरफेस आएगा। अब आपके पास इस तरह से इंटरफेस आएगा। अब आपने ये वाला जो है इसको वेरीफाई करना होता है, तो आपने इस तरह से आपने इसको वेरीफाई कर लेना है। जैसे आप इसको वेरीफाई कर लोगे तो आपने साइन अप पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करो, कोड डालना होता है जो कि उन्होंने भेजा है, हमारे जो हमने ईमेल उनको दी है उसके ऊपर एक हमें कोड रिसीव हुआ है, उसको हमने वहाँ से कॉपी करके यहाँ पे लगाना है। मैं जल्दी से वो कॉपी करके यहाँ पे लगाता हूँ। ईमेल के अंदर आना है, जो आपने ईमेल डाली होगी उसके अंदर आपको इस तरह से एक कोड रिसीव होगा, उसको आपने यहाँ से कॉपी कर लेना है। ये देख सकते हैं OKX की तरफ से हमें ये कोड रिसीव हुआ है, मैं यहाँ पे उसको पुट करता हूँ। ये आप कोड को लगाएंगे, उसके बाद आपके पास इस तरह से इंटरफेस आएगा। ये देख सकते हैं वेरीफाई your phone number. अब आपने यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है, तो यहाँ पे मैं फ़ोन नंबर को एंटर करता हूँ। जैसे यहाँ पे मैं फ़ोन नंबर एंटर करूँगा, उसके बाद यहाँ पे देखिए वेरीफाई now पे आपने क्लिक कर देना है। जब आप वेरीफाई now पे क्लिक कर दोगे, उसके बाद आपके नंबर पे एक कोड आएगा, एक SMS आएगा, तो आपने वहाँ से कॉपी करना है, वहाँ से देखना है अपना SMS और उसके बाद आपने यहाँ पे एंटर कर देना है। मैं यहाँ पे जल्दी से एंटर कर लेता हूँ। SMS को मैंने यहाँ पे एंटर कर लिया, कोड को एंटर कर लिया। जैसे ये नेक्स्ट हो जाएगा, खुद ही नेक्स्ट हो जाएगा, आपने जस्ट थोड़ा सा वेट करना है। जैसे आप थोड़ा सा यहाँ पे आप वेट करोगे तो आपके पास यहाँ पे देखिए क्रिएट अ पासवर्ड, आपने यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सा पासवर्ड क्रिएट करना है। मैं जल्दी से पासवर्ड क्रिएट करता हूँ। पासवर्ड मैंने क्रिएट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको नेक्स्ट का बटन नजर आ रहा है, आपने सिंपली नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे नेक्स्ट करोगे, अब आपके पास एक अदर स्टेप आएगा।
इस तरह से आपके पास इंटरफेस आएगा। आपने क्या करना है, मे बी लेटर के ऊपर आपने सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे मे बी लेटर पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे ये कह रहे हैं कि आप खुद को वेरीफाई करो। ये वेरीफाई आपको यहाँ पे लाजमी करना होता है, तभी आप जो है क्रिप्टो को बाय एंड सेल कर सकते हो, अपने डिपॉजिट कर सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो। ये वेरीफाई करना लाजमी है। वेरीफाई को ज़रा तवज्जो के साथ समझिएगा। यहाँ पे देखिए वेरीफाई नाउ के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। जैसे वेरीफाई नाउ पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे देखिए जो आपने कंट्री ऑलरेडी सेलेक्ट की होगी वही सेलेक्ट रहेगी। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है आईडी टाइप, आपने यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है। एरो पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे जो है आपको कुछ चीज़ें देगा। ये देख सकते हो कि ड्राइविंग लाइसेंस, अगर आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है तो आप उसके ज़रिए भी कर सकते हो। नेशनल आईडी कार्ड, अब आपके पास सीएनआईसी है तो उसके ज़रिए भी आप कर सकते हो। पासपोर्ट है तो उसके ज़रिए भी कर सकते हो। मैं यहाँ पे मेरे पास नेशनल आईडी कार्ड है, मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पे इसको मैंने सेलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पे देखें नेक्स्ट का बटन आ रहा है, आपने सिंपली नेक्स्ट वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करोगे, ये देखें यहाँ पे देखें इनेबल कैमरा परमिशन, ये बोल रहे हैं कि आप कैमरे को परमिशन दें। यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे हम क्लिक करेंगे। जैसे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे, आपने ये वाला यूजिंग this app ये वाला पहला सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे जो है कुछ इस तरह से थोड़ा सा ये लोडिंग लेगा। प्रोसेसिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखें ये बोल रहा है कि get your national ID card ready. आप यहाँ पे जो है अब आपने नेशनल आईडी कार्ड को इस तरह से स्कैन करवाना है। जिस तरह ये देखें ये बता रहे हैं कि आपने पहले फ्रंट साइड जो है यहाँ पे इस कैमरे के आगे शो करनी है, उसके बाद फिर आपने बैक साइड को शो करना है। इस तरह से आपका ये जो है ये आपका जो है वेरीफाई हो जाएगा। आप एक स्कैन जो है ये कर लेगा, ये OKX वाले आपका CNIC जो है वो स्कैन करेंगे। आप यहाँ पे जो स्कैन किस तरह से करना है ये देखें, आपने यहाँ पे एग्री, यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन है, इनको आपने इस तरह से ओके करना है। और उसके बाद जैसे ही आप स्टार्ट वेरिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपने अपना CNIC जो है कैमरे के आगे करना है। बैक वाला कैमरा ओपन होगा तो आपने बैक वाले कैमरे के आगे जो है अपना CNIC करना है, वो स्कैन कर लेगा फ्रंट साइड। उसके बाद आपने बैक साइड को करना है, वो स्कैन कर लेगा। उसके बाद है नेक्स्ट प्रोसेस आपके सामने आ जाएगा। मैं जल्दी से यहाँ पे ये वेरीफाई कर लेता हूँ। वेरिफिकेशन के ऊपर हम क्लिक करते हैं, उनके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ये वेरीफाई के बाद आपके यहाँ पे देखें इस तरह से आ जाएगा कि ready to take a selfie, कि अब आपकी यहाँ पे एक सेल्फी ली जाएगी। आपने जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो आपके फ्रंट कैमरा ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपने यहाँ पे कैमरे के आमने सामने आना है जो कि आपकी सेल्फी ले जाएगी। उसके बाद ये आपका वेरीफाई होगा। मैं यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करके एक सेल्फी देता हूँ। सेल्फी देने के बाद आपके पास इस तरह से रिव्यू स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ये रिव्यू कंप्लीट होगा, अभी ये बता रहे हैं कि आपका जो है हम रिव्यू कर रहे हैं, आपके सारे डॉक्यूमेंट जो है हम रिव्यू में कर रहे हैं। इसके बाद रिव्यू के बाद ये बताएंगे। ये देखिए यहाँ पे देखिए लिखे हुए भी है कि दो मिनट से ज़्यादा टाइम लग सकता है। यहाँ पर दो मिनट तो आपने लाजमी से वेट करना है। ये देखिए अभी हमारा वेरीफाई हो चुका है और उसके बाद ये जो है इन्फॉर्मेशन हमारे सामने आई है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन।
अब यहाँ पे हमने सारी इन्फॉर्मेशन को चेक करना है। वो बता रहा है कि यहाँ पे ये इन्फॉर्मेशन है, आपके यही इन्फॉर्मेशन है, ये आप चेक कर लें कि आपका ये वाला नाम है, आपका ये वाले डेट ऑफ बर्थ है और ये वाली आपकी आइडेंटिटी है और ये वाला C N I C number है। ये सारी चीज़ें आप चेक कर लें। अगर आपकी सारी ठीक है तो आपने क्या करना है, अगर ये सारी ठीक है, अगर ना ठीक हो तो आपने दोबारा सारा काम करना है। अगर ठीक है तो आपने यहाँ पे टिक लगा देना और उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अगर ना ठीक हो तो आपने दोबारा से सारे इन्फॉर्मेशन जो है दोबारा से डालनी है, दोबारा से अकाउंट को क्रिएट करना है। सारी चीज़ें ठीक हो तो आपने ये सारी चीज़ें एक मरतबा चेक कर लेना है, उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे एक आपके पास अदर इंटरफेस आएगा। अब ये देखिए यहाँ पे जो है हमारा ईमेल एड्रेस, जो घर घर का पता और ये सारी चीज़ें यहाँ पूछ रहे हैं। अब आपने यहाँ पाकिस्तान सबसे पहले सेलेक्ट रहेगा, उसके बाद आपने यहाँ पे एड्रेस डाल देना है। मैं यहाँ पे एड्रेस डाल दिया। अच्छा, उसके बाद यहाँ पे देखें नीचे दो आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे सिटी टाउन का आपको बटन शो हो रहा है। यहाँ पे सबसे पहले तो आपने एड्रेस डाल लेना, उसके बाद सिटी कोड के अंदर आपने अपना शहर का नाम डालना है। मैं जंग सदर से हूँ तो मैं यहाँ पे जंग सदर लिख दूँगा। यहाँ पे यहाँ पे मैंने जो है जंग सदर लिख दिया। उसके बाद जो है यहाँ पे देखें नीचे आपको जो है स्टेट का ऑप्शन मिल रहा है कि आप पंजाब से हैं, सिंध से हैं, कहाँ से हैं, तो आपने वो वाला सेलेक्ट कर लेना है जहाँ पे आप रहते हो, सिंध में, पंजाब में, जहाँ पे आप रहते हो वो आपने यहाँ पे लिख देना है। सेलेक्ट हो ऑलरेडी सेलेक्ट हो जाएगा, अगर फिर भी गलत हो तो आपने ये सही कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए पोस्टल कोड, जिप कोड, कुछ लोगों को इसके बारे में नहीं पता था कि जिप कोड क्या है, तो आपने गूगल के ऊपर जाना है, अपने शहर का नाम लिखना है और उससे आगे जो है आप जिप कोड लिखेंगे तो आपका वो जिप कोड गूगल जो है वो बता देगा। अब मेरा मुझे याद है, मैं पैंतीस दो सौ यहाँ पे लिख देता हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दूँगा। अब जैसे ही आप मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे अदर एक इंटरफेस आएगा। ये देखिए फिर से हमारे पास जो है रिव्यू स्टार्ट हो गया है और ये देख सकते हो आपके सामने आइडेंटिटी वेरीफाइड हो चुकी है। ये हमारी सारी वेरिफिकेशन जो है हो चुका है और हमारा अकाउंट जो है वेरीफाई भी हो गया। आपके सामने मैंने सारा कुछ आपके डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड करके दिखाया है, सारा कुछ आपके सामने करके दिखाया है। तो ये देखिए हमारा अकाउंट जो है वेरीफाई हो चुका है। तो ये सौ परसेंट अभी जो है वेरीफाइड हो चुका है। तो हम अब हम क्या करेंगे, इसके बाद यहाँ पे देखिए ऊपर कट मार्क आपको नज़र आ रहा है, आपने इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब ये जो है आपका अकाउंट तो क्रिएट हो चुका है, वेरीफाई भी हो चुका है, लेकिन यहाँ पे करेंगे क्या, यहाँ पे आपने क्लिक करना है, आपने वॉलेट एक क्रिएट करना है अपने लिए, जिसके ऊपर आप अपने पैसे या मंगवाएंगे या सेल पे कॉइन्स वगैरह मंगवाओगे या सेल आउट करोगे, वो सारा सीन यहाँ पे होगा। वॉलेट को आपने सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखें क्रिएट वॉलेट के ऊपर आपने सिंपली क्लिक कर देना है। क्रिएट वॉलेट के ऊपर अब आपने क्लिक कर लिया। उसके बाद यहाँ पे देखें ये बोल रहे हैं क्रिएट नाउ, तो आपने सिंपली क्रिएट नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे इनेबल आएगा, आपने इनेबल कर देना है। यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि आप फिंगरप्रिंट लगा दें अपना, या आपका मोबाइल कोड पूछेगा तो वो आपने लगा देना है। उसके बाद यहाँ पे देखें अकाउंट क्रिएट होना स्टार्ट हो चुका है। अच्छा, ये देखें आपका अकाउंट जो है वो क्रिएट हो चुका है, लेकिन इसके लिए वो हमें यहाँ पे मैनुअल बैकअप भी रखना होगा, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैनुअल बैकअप के लिए आपने क्या करना है, ये आपने ये वाला नहीं सेलेक्ट करना, आपने नीचे वाला सेलेक्ट करना है मैनुअल बैकअप। अच्छा, इसको आप सेलेक्ट करोगे, उसके बाद कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर दोगे।
यहाँ पे आपके पास इस तरह से आएगा, आपने यहाँ पे स्किप के ऊपर क्लिक कर देना है। तो फिर इसके बाद आपके पास इस तरह से इंटरफेस आएगा, सीड फ्रेजेस। अब यहाँ पे जो आपको ये स्क्रीन नज़र आ रही है, अगर आप इसके ऊपर टैप करोगे तो आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स नज़र आएंगे, ठीक है। आपको यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हुए नज़र आएंगे। आपने इसके ऊपर क्लिक करके पहले अपने सारे वर्ड्स को देख लेना है। मैं यहाँ पे ये वाला नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ये सीक्रेट होता है, तो आपके पास भी इस तरह से आ रहा होगा। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जो आ, आ, आइज़ आपको बनी नज़र आ रही है, आँख बनी हुई नज़र आ रही है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कुछ फ्रेजेस नज़र आएंगे, ठीक है, कुछ फिक्रे लिखे हुए नज़र आएंगे। आपने उनको देख लेना पहले अच्छे से, उसके बाद आपने कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखें आपके पास वो वाले जो है वर्ड्स आ चुके हैं जो आपने पीछे फ्रेजेस देखे होंगे, उनमें से आपने देख लेना है कि आपके पास कौन कौन से थे। उनमें से आपने इनमें से तीनों में से तीनों में से एक सेलेक्ट करना है, इन तीनों में से एक सेलेक्ट करना है, फिर इन तीनों में से एक सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे हम डन पे क्लिक करेंगे। मैं यहाँ पे इंटर कर लेता हूँ अपने तीन वो सेलेक्ट कर ली हैं। उसके बाद क्या करेंगे, जब आप ये सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे देखें डन का बटन आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है, आपने सिंपली डन के ऊपर क्लिक करना है। ये देख सकते हो आपके सामने सारा कुछ करके दिखा दिया, बैकअप भी करके दिखा दिया और उसका आपका यहाँ पे देखिए वॉलेट भी क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे वेरीफाई भी हमारा अकाउंट हो चुका है।